श्री राधे राधे। भक्तों, प्रभु अपने पार्षदों को, अपने विशेष प्रेमियों को, निज जन को संसार के कल्याण के लिए, सेवा के लिए भेजा करते हैं। और उन्हीं में वो विचित्र शक्ति होती है जो विश्व के साधक लोगों को, जिज्ञासु लोगों को मार्गदर्शन प्रदान करते हैं। बड़े से बड़े कष्ट सह लेते हैं, पर अपनी स्थिति से विचलित नहीं होते हैं। अद्भुत ज्ञान होता, अद्भुत शक्ति होती है। अतीन्द्रिय शक्तियां उनका मार्गदर्शन करती रहती हैं, भगवान के द्वारा प्रेरणा प्राप्त करके। आश्चर्य होता है उनके जीवन को देखकर, उनकी प्रज्ञा को देखकर, उनकी भक्ति को देखकर। ऐसे अद्भुत संत थे, महान संत थे महाराज Shree Gulab Rao Ji, जिनका जन्म महाराष्ट्र में अमरावती जिला में हुआ था। अमरावती जिले में चांदुर बाजार तहसील में माधान नाम का एक छोटा सा गांव, उसी जगह पर ये महान संत गुलाब राव जी प्रकट हुए थे, मातृ कुक्ष से जन्म लिए थे। उस गांव में मोहोड नाम का एक विशेष प्रभु का प्रेमी घराना रहता था और उसी वंश में एक महान शिव भक्त का जन्म हुआ था, जिनका नाम था राणोजी राव। यही Shree Gulab Rao Ji के पितामह थे। ये राणोजी राव जो थे, जो संत गुलाब राव जी के पितामह का पद प्राप्त किए थे, ये बहुत अच्छे जानकार, पढ़े लिखे थे, प्रखर शिव भक्त थे। भगवान महादेव की भक्ति, भगवान नारायण की भक्ति, संतों की सेवा, ये इनके जीवन के तीन व्रत थे। एकादशी, सोमवार, प्रदोष, ये सारे व्रत बिना मुख में जल लिए करते थे, निर्जल। सोमवार को जल भी नहीं पीना, एकादशी को भी जल नहीं पीना, प्रदोष को बड़ा कठिन व्रत। कई बार तो प्रदोष एकादशी साथ ही साथ पड़ते हैं, तो आगे पीछे, तो लगातार दो दिन तक जल नहीं पीते थे, दो दिन तक कुछ नहीं खाते थे, और फिर भी भगवान के भजन में लगे रहते थे। ऐसा नहीं कि कुछ खाते नहीं थे तो पड़े रहते थे ना, भगवान के भजन में लगे रहते थे। उन्हीं राणोजी राव के चार पुत्र हुए।
रघु जी, बकाराम जी, नरसो जी, गोंदू जी। इनमें से जो गोंदू जी थे छोटे, देखने में तो सामान्य व्यक्ति थे, लेकिन महान भाग्यशाली थे। उन्हीं की धर्मपत्नी अलोका बाई को जब प्रभु कृपा से गर्भ रहा तो उस समय की रीति रिवाज के अनुसार उसको प्रसूति के लिए पीहर पहुंचाया गया। और उन्होंने 6 जुलाई सन 1881 को एक महान दिव्य पुत्र को जन्म दिया, जो आगे चल कर के संसार का मार्गदर्शन करने वाला था। भक्तों, वही बालक जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, उसका नाम रखा गया गुलाब। किंतु इतना सुंदर था वो बालक कि गुलाब नाम माताओं ने उतना पसंद नहीं किया। बाद में तो गुलाब राव ही नाम होता है, लेकिन बचपन में उनकी सुंदरता के कारण माताओं ने सुंदर नारायण ये नाम रख दिया। गुलाब बहुत सुंदर था, छोटा सा बच्चा था, सुंदर बहुत था, इसलिए माता लोग प्रेम से उसको सुंदर नारायण नाम बोलती थी। और ननिहाल में उसका जन्म हुआ था, उस समय की रिवाज ऐसी थी कि माँ के पास बच्ची चली जाती थी बच्चे को जन्म देने। उसके बाद फिर आ गई ससुराल। तो महाराज जब ये छोटे से बच्चे थे, सात आठ महीने के गुलाब जी, तो उनको आंखों में एक रोग हुआ और देहात में सही इलाज न मिल पाने से, अथवा यूँ कहिए कि प्रारब्धवशात अपनी स्थूल दृष्टि से वंचित हो गया। स्थूल दृष्टि का तात्पर्य आप समझिए, जैसे कि शरीर की जो नेत्र इंद्रिय की शक्ति होती है उससे हीन हो गया, अंधत्व, नेत्रहीनता आ गई। अब नौ महीने का यह अंधा बालक, माता का तो कलेजा ही जैसे टूट गया कि नौ महीने में बच्चा अंधा हो गया, अब ये जीवन में क्या करेगा। उसका तो बच्चे के लिए सारा उत्साह ही खत्म हो गया। और भक्तों, क्या क्या दुख महान महान पुरुषों को देखना पड़ता है, साधारण व्यक्ति के सहन शक्ति के बाहर होता है।
पहला कष्ट तो नौ महीने की उम्र में ही अंधा हो गया बच्चा, गुलाब। और दूसरा कष्ट और बड़ा एक आया महाराज, वो कष्ट ये था, दुर्दैव ही कह लीजिए कि चार वर्ष का जब बच्चा था तो माता का निधन हो गया। और एक नेत्रहीन बालक को आप संभाले कौन? बालक जब किसी कारण से नानी के यहाँ कभी पहुँचाया जाता, अब क्योंकि उसका देख रेख करने वाला कोई नहीं था ना, तो नानी ने ही उसको फिर रख लिया। बोली कि अब बार बार इसको ऐसे भटकाओ नहीं, मेरे पास छोड़ दो, क्योंकि इसकी माँ तो है नहीं, तो मैं ही पालन पोषण करूँगी। चार वर्ष का बालक माँ की जगह नानी ने पालन पोषण शुरू किया। अब महाराज जब ये पाँच वर्ष का हुआ तब से इसके जीवन में चमत्कार प्रारंभ हुए। पाँच वर्ष का बच्चा जब बैठता था भोजन करने के लिए तो आँख तो थी नहीं उसके, बाहर के नेत्र नहीं थे। तो अब देखिए उसको आँख नहीं है, लेकिन वो बोलता क्या था, आओ आओ। तो ऐसा लगता है जैसे कुछ देखता था तभी तो बोलता था। बोलता था आओ आओ। अब नानी की समझ में नहीं आता था कि क्या बोल रहा है, आओ आओ किसको कर रहा। तो पूछती कि तू किससे बात कर रहे हो? तो वो छोटा सा पाँच वर्ष का बच्चा बोलता था। वो बच्चा अपनी नानी के पास था तो नानी को वो बाई कहता था। तो वो बोलता था अपनी नानी को कि बाई, एक छोटा सा बालक मेरे सामने आता है, सांवला उसका रंग है। सांवला भी ऐसा नहीं है कि जैसे और बच्चे सांवले हो, वो तो चमकदार, कुछ नीलिमा, कुछ सांवलापन, श्यामता सब मिला हुआ रंग है। अब आप देखो नौ वर नौ महीने का था तभी तो अंधा हो गया था, तो दुनिया को कहाँ उसने ज़्यादा देखा था, लेकिन वो रंग ऐसे बता रहा जैसे बहुत जानता हो। और बता रहा है कि मेरे सामने एक बच्चा आता है, बड़ा सुंदर है और बड़ा सांवला सा प्यारा सा है, और मस्तक के ऊपर सुंदर मुकुट है उसके, और उसके मुकुट में मोर का पंख लगा हुआ है, उसके कानों में बड़े बड़े सुंदर कुंडल हैं, पीले वस्त्र धारण किए हुए मेरे सामने आकर बैठता है और मेरी ओर देख करके हंसता है। और माँ नानी को अपने कभी बाई बोल दे, कभी माँ दे बोल दे, बाई आप तो कहोगे कि मैं अंधा हूँ, लेकिन मुझे तो वो दिखलाई पड़ता है, पता नहीं कैसे दिखलाई पड़ता है, और चीज़ नहीं देखती लेकिन वो दिखता है।
और संसार का कोई सामान नहीं दिखता मुझको, लेकिन वो बच्चा जो सामने आता है वो मुझे दिखलाई पड़ता है और मेरी जो ओर देख करके हंसने लगता है वो, और मेरे ही हाथ से वो भोजन करना चाहता है। किसी को कुछ दिखता नहीं था, लेकिन वो सुंदर नारायण जिसको माताएं कहती थी, छोटा सा बच्चा गुलाब, भगवान श्री कृष्ण को अपने सम्मुख देखता था। केवल देखता ही नहीं था महाराज, अपने हाथ से भगवान कृष्ण को खिलाता था वो। भगवान कृष्ण कहते थे इशारे से कि तुम अपने हाथ से खिलाओ मुझको, और अपने हाथ से बच्चा खिलाता था। अब आप समझ लीजिए कि जब भगवान श्री कृष्ण को अपने हाथ से खिलाता था तो भगवान कृष्ण भी उसको अपने हाथ से खिलाते थे, और किसी को कुछ नहीं दिखता था। ज़्यादातर लोगों को तो विश्वास नहीं होता था, लेकिन वो खिलाता था, हाथ उठाता भोजन लेकर हाथ में और खिला देता था। लोगों ने ये अनुभव किया कि जब वो बालक के साथ भोजन कर रहा है उस समय सारा का सारा वातावरण दिव्य सुगंध से भर जाता था। जब वो बालक गुलाब भगवान कृष्ण को भोजन कराता और आओ आओ कह के भोजन कराता, हंसता रहता, तो उस समय इतनी अद्भुत सुगंध होती थी कि लोग चकित हो जाते थे कि इतना सुंदर सुगंध, अद्भुत सुगंध, सारा वातावरण दिव्य सुगंध से भर गया। वो सुगंध अद्भुत थी जब बच्चा खिलाता था भगवान कृष्ण को। अब दैवी शक्ति उसकी प्रकट हुई भक्तों। कृष्ण का दर्शन पाँच वर्ष से कुछ कम था, साढ़े चार वर्ष का समझिए, तभी से दर्शन मिलने लगा, तभी से प्रभु को खिलाने लगा, भगवान उसको खिलाने लगे। अब वो छोटा सा गुलाब बोलते बोलते कुछ भी कह देता, जो भी कुछ, तो आश्चर्य की बात भक्तों ये थी कि उसके मुख से निकली हुई बात सत्य हो जाती थी। और कोई बहन आ जाती बात करने तो बोलता था, नानी इसके यहाँ बेटा होने वाला है। और कभी बता देता बेटी होने वाली, कभी बता देता जुड़वा बच्चा होंगे इसके। बिन किसी से पूछ, बिना कोई पूछे बोले, कोई ना पूछे तब भी बोल देता, और उसकी बात पूरी की पूरी सत्य निकलती। जिसको बोल देता बेटा होने वाला या बेटी होने वाली या जुड़वा बच्चा होने वाला, वही होता था। अब गांव की महिलाएं गर्भवती होने पर चुपचाप आकर धीरे से गुलाब बालक से पूछती थी, अभी पाँच छः साल का था, कि गुलाब, सुंदर नारायण भी बोलती थी माताएं, सुंदर नारायण मुझे क्या होने वाला है?
तो महाराज गुलाब बता देता था जो वो बात सत्य होती थी। वो छोटा सा बच्चा दौड़ा हुआ बावड़ी के पास जाता। अब बताओ, उसके नेत्र नहीं थे लेकिन फिर भी दौड़ता था वो। ऐसे दौड़ता जाता था जैसे उसको दिखलाई पड़ रहा हो। महिलाओं के नाम ले लेता, सही सही नाम लेता सबका। वो महिलाएं पूछती, अरे हमने तुमसे तो बात भी नहीं की, फिर भी तुम हमारे नाम कैसे जानते हो, मुझसे कभी मिले भी नहीं। छोटा गुलाब कहता है, आपकी चूड़ियाँ, आपकी बिछुड़ियाँ, आपके आभूषण जो है ना, उनसे जो आवाज़ निकलती है वो बता देती हैं कि आप कौन, आपका क्या नाम है। तो महिलाएं कहती अरे लेकिन चूड़ियाँ तो सबकी बजती हैं, ये नाम कहाँ बताती हैं। तो गुलाब कहता है सबकी चूड़ियाँ बजती हैं बराबर, लेकिन सबकी चूड़ियों की आवाज़ अलग अलग होती है। सबकी चूड़ियों की आवाज़ से मुझको सबका नाम अलग अलग मालूम हो जाता है। आप देखिए भक्तों, ये विचित्र, अब आप यदि आविष्कार इसका करना चाहें, खोज करना चाहें तो मुश्किल है। अभी तक तो साइंस ये खोज नहीं कर पाया है कि चूड़ियों की आवाज़ से चूड़ी पहनने वाले के नाम पता चल जाएं। लेकिन ये नेत्रहीन बालक संसार की दृष्टि से तो नेत्रहीन ही था गुलाब। ये चूड़ी की आवाज़, जिसने चूड़ी पहन रखी उसकी आवाज़ से बता देता था चूड़ी पहनी हुई माता का नाम क्या है। वो छोटा बालक अद्भुत शक्ति वाला शुरू हो, हो गया। पता नहीं कहाँ से ऐसी ऐसी शक्ति प्रकट होने लगी और बिना किसी के पकड़े ही भागता था वो पैदल, जैसे देख रहा हो, बिल्कुल नेत्रहीन था वो। भगवान ने अद्भुत शक्ति दी थी उस बच्चे को। साइंस को बहुत ज़्यादा जो पढ़े लिखे हुए लोग हैं उनके समझ में शायद ये बात जल्दी आएगी नहीं कि चूड़ी के द्वारा चूड़ी पहनी हुई माता की बात, उसका नाम, ये सब मालूम हो जाए। और वो भी चूड़ी बजने की आवाज़ से ही, हाथ में भी चूड़ी नहीं है, केवल दूर से आवाज़ आई बस। विज्ञान शायद अभी तक यहाँ नहीं पहुँचा। हर वस्तु की हलचल में अलग अलग कंपन होते हैं, ऐसा तो मानते हैं लोग। उससे उत्पन्न होने वाली ध्वनि भी भिन्न होती है। ये भिन्नता अत्यंत सूक्ष्म होती है, जिससे शायद कुछ पहचान हो सके, लेकिन नाम मालूम हो जाना ये तो मुश्किल लगता है। ये गुलाब की विशेषता थी, किसी की हाथ की चूड़ी बजी तो बता देता जिसके हाथ में चूड़ी बज रही है उसका नाम क्या है।
इसका अन्वेषण विज्ञान वालों को करना चाहिए कि गुलाब कैसे बताता था। अब हम भगवान की भक्ति की बात करेंगे तो भगवान की भक्ति की शक्ति से बताता था, लेकिन साइंस पढ़ने वाले लोग तो शायद खोज करें और कहाँ तक पहुँचेंगे तो ठाकुर जी जाने। किसी की आवाज़ को सुनकर कोई गुलाबराव महाराज कहते, अरे इसको टीबी होने वाली है। अब बताइए ये कौन सी साइंस है? तो आदमी बोल रहा है और दूर से बोल रहा है, वो दूर से ही गुलाब ने बता दिया, अरे इसको टीबी होने वाली, टीबी की बीमारी, अरे ये बीमार है। केवल आवाज़ सुनकर उसकी बीमारी का नाम बतला देते थे इसको ये बीमारी है। ये बात अनोखी बिल्कुल। कान की शक्ति पूर्ण जागृत थी। एक व्यक्ति विवाह की पत्री देने के लिए नानी के पास आया तो गुलाब ने कहा, विवाह तुम मत करना, विवाह करोगे तो लौटते समय सर्पदंश से तुम्हारी मृत्यु हो जाएगी। अब आप बताइए, ऐसे तो ज्योतिषी भी जल्दी नहीं बता सकते हैं। वो आदमी विवाह की पत्रिका देने के लिए आया था नानी के पास, उसकी आवाज़ सुनते ही बोल दिया गुलाब ने, शादी मत करना, वापस आते समय तुम्हारी मृत्यु हो जाएगी सांप के काटने से, शादी करोगे तो। विवाह का निमंत्रण पत्र देने कोई आया है, उसे ऐसी बात कहना कितना गलत लगता है। पर गुलाब ने कहा, उससे पूछा नानी, अरे बेटा तू ऐसे क्यों बोल देता है किसी को? गुलाब ने कहा, मैं क्या करूं, मुझे जो दिखता है मैं बोलता हूँ। उस व्यक्ति को बुरा तो लगा, लेकिन उसने ध्यान नहीं दिया। और वास्तव में वही हुआ। गुलाब की अवस्था महाराज अद्भुत थी। जब उसने शादी किया अपनी तो लौटते समय सांप ने डस लिया, मर गया, जिस आदमी को गुलाब ने बताया था। और अद्भुत स्मरण शक्ति थी उनकी। जो भी कोई ग्रंथ सुनते थे सब याद हो जाता था एक बार सुनने पर। बड़े बड़े स्तोत्र सब याद होने लगे। जो पढ़ाया वो एक दिन में कंठस्थ हो गया। और सौतेली माता आई घर में, पिताजी ने दूसरी शादी की, तो वो सौतेली माता इस गुलाब बालक को बिल्कुल नहीं चाहती थी। भक्तों, ऐसी स्थिति में गुलाब, जिसकी अवस्था अब नौ दस वर्ष की थी, लोगों के पास एक केवल एक बात की याचना करता था, मुझे पुस्तक चाहिए, मुझे ग्रंथ चाहिए। एक एक पैसा इकट्ठा करके ग्रंथ मंगाता। ग्रंथ केवल मंगाता ही नहीं था, उन ग्रंथों को संभाल कर रखता था। और ये प्रज्ञा चक्षु बालक गांव में आ जाने आने वाले जाने वाले हर संत के पास बैठता और बैठ करके कहता, मुझे पढ़ा दो ग्रंथ। महाराज, सभी मजहबों के ग्रंथ पढ़ता था वो, कुरान, बाइबिल, ईसाई के और इस्लाम के, और जितने भी जहाँ के जैसे भी कोई आ जाते थे, सबके मजहब का ग्रंथ पढ़ता था। और फिर नानी से गुलाब ने पूछा, नानी तुम्हारा मंत्र कौन सा है? नानी ने कहा, मंत्र बताते नहीं हैं। दूसरे दिन गुलाब ने कहा, तुम्हारा मंत्र यह है ना? नानी ने तो नहीं बताया, लेकिन गुलाब ने बता दिया तुम्हारा ये मंत्र है। नानी चकित हो गई, उसने पूछा, तुम्हें कैसे पता चला मेरा मंत्र? तो गुलाब ने कहा, मुझे सब पता है। महाराज, बड़े बड़े महात्मा उससे प्रभावित होने लगे। और दत्त महाराज जो दत्तात्रेय जी, उनकी प्रेमी एक, उनके अनुयायी एक संत थे, वो मंत्र भी कुछ बताया उसको, लेकिन उन्होंने कहा मुझे तो कृष्ण की उपासना चाहिए, मुझे तो भगवान कृष्ण की पूजा करनी है और किसी की नहीं करनी है। और वो तमाम ग्रंथ उसके पास थे, और जो ग्रंथ एक बार कोई सुनाता था पढ़कर, बस वो दोबारा नहीं पढ़ना पड़ता था, उसको पूरा पूरा का पूरा कंठस्थ हो जाता था। एक बहुत अच्छे विद्वान ब्राह्मण थे, वो, वो उसको पढ़ाना शुरू किए गुलाब को। और उन्होंने देखा ये तो दिन भर घूमता रहता है, पढ़ता वढ़ता तो है नहीं कुछ। तो उन्होंने कहा, अच्छा बैठ जा मेरे पास, मैं पढ़ाऊंगा। महाराज उनके मुख से निकला जो, वो उसे पूरा याद हो जाता था। तो मास्टर ने सोचा कि ये सब पहले से पढ़ा हुआ है, नहीं तो ऐसे तो किसी को याद हो नहीं सकता एक बार में सब। तो उन्होंने कहा, तू झूठ बोल रहा है, तू पहले से याद है तुझको पढ़ा हुआ। वो बोला कि महाराज मैं कभी झूठ नहीं बोला आज तक, मैं खेल कूद में भी कभी झूठ नहीं बोला, मुझे झूठ बोलने से घृणा है, मैं सत्य बता रहा हूँ। आपने जो अभी पढ़ाया है पहली बार मैंने सुना है, अब मुझे सब याद हो गया। वो मास्टर जो थे, राम राव उनका नाम था, उनके पास जो भी कुछ ज्ञान था पढ़ाई लिखाई का, पूरा का पूरा महाराज उन्होंने पढ़ा डाला। दस दिन में उनके जितना ज्ञान था वो सब समाप्त हो गया। रात दिन पढ़ाते थे, पढ़ने में बच्चा थकता ही नहीं था।
सब जितना सहारे पहाड़े थे उनके, पढ़े लिखे ग्रंथ थे, गणित थे, न जाने क्या क्या था, सब सब सुना दिया, सब दस दिन में समाप्त हो गया उनका। उन मास्टर साहब को जितना संस्कृत आता था, संस्कृत के ग्रंथ भी पढ़ाए और दस दिनों में पूरा कोर्स समाप्त। तो एक दिन उस अध्यापक ने गुलाब को अपने पास बैठा करके भावुक होकर के कहा, बेटे तुम कौन हो ये तो मुझे पता नहीं है, पर परमात्मा ने हम लोगों पर कैसी कृपा की है कि तुम जैसे बच्चे को मेरे पास भेजा है। बेटा मेरा तो जीवन धन्य हो गया तुम जैसे छात्र को पाकर। मैंने ऐसा कोई भी बच्चा आज तक नहीं देखा, सुना भी नहीं। मेरे पूरे जीवन की पढ़ाई दस दिन में समाप्त हो गई और तुम्हें सब कंठस्थ हो चुका है। मैं धन्य हूँ तुमको पाकर। भक्तों उस समय तो नहीं, लेकिन आगे चल करके वो रामराव मास्टर साहब जो दस दिन में पूरा अपना सब पढ़ाई बच्चे को सुना दिए थे, वही महाराज गुलाब राव जी से आगे चल करके दीक्षा लिया। उस समय तो नहीं लिया था, लेकिन बाद में चल करके उन्होंने दीक्षा लिया था, शिष्य बन गए थे गुलाब राव के। ऐसी अद्भुत शक्ति थी इनके अंदर कि मास्टर साहब ही शिष्य बन गए। भक्तों जो चीज़ आसानी से सहज ही मिल जाए ना, संसार के लोग उसका कदर नहीं करते हैं। इतना अद्भुत बालक कि मास्टर हैरान कि मेरे पूरे जीवन की पढ़ाई दस दिन में पूरी सीख लिया, अब तो मुझे कुछ आता ही नहीं कि आगे मैं कुछ पढ़ाऊं, जबकि वो बहुत विद्वान माने जाते थे। वो मास्टर राम राव ने जा करके वो गुलाब के घर बताया कि ये बच्चा असाधारण है, ये सामान्य बालक नहीं है, इसको आप लोग समझ नहीं पा रहे हो, कोई अद्भुत शक्ति का अवतार हुआ है। लेकिन मास्टर की बात को किसी ने कोई इज्जत नहीं दी। वो तो यही कहते रहे कि अभागा है, अंधा है, नौ महीने का तभी अंधा हो गया, काहे को अच्छा बालक, अद्भुत बालक बता रहे हो महाराज, ये तो बिल्कुल अभागा है, ये क्या करेगा जीवन में। ऐसे घर के लोग बोल रहे थे जैसे उस बच्चे को कोई महत्व नहीं दिया। और यही आगे चल करके महाराज महान संत Shree Gulab Rao Ji के नाम से प्रसिद्ध होते हैं।
मास्टर को ही पता चल पाया था पहले पहले कि बालक साधारण नहीं है। अब इनके विषय में आपको और भी सुनाऊंगा, किंतु आज इनको प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ भक्तों। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे।